भारत चीन के बीच LAC पर फिलहाल चानती है लेकिन विवाद अभी भी बना हुआ है चीन की चालबाजियों के बीच अब भारत ने उसे घेरनी की तयारी कर ली है चीनी कंपनियों को सरकारी खरीद प्रत्रिया से दूर रखने के लिए सरकार ने नए नियम बनाए है तो क्या है ये नियम जिन से चीनी कंपनियों को होगा बड़ा नुकसान देखे इस सिपोर्ट में LAC पर भारत चीन विवाद का असर अब भारत और चीन के बीच कारोबारी संबंधों पर साफ साफ दिखाई देने लगा है भारत ने सबसे पहले चीनी कंपनियों पर लगाम लगाने की कोशिश की और केंदर सरकार ने जनरल फाइनेंशिल रूल्स 2017 में संशोधन किया है इस संशोधन के बाद जिन देशों की सीमाए भारत से लगती हैं वहां की कंपनियों को भारत में सीधा निवेश करने से रोक दिया गया भारत के पडोसी देशों से FDI के लिए सरकार की अनुमती जरूरी कर दी गई ये नियम चीन को देखते हुए ही बनाया गया था चीन से संबंध और खराब हुए तो सरकार ने कई चीनी आप बैन कर दिये और अब सरकार ने चीनी कंपनियों को सरकारी खरीद प्रक्रिया से दूर करने की तयारी कर ली है सरकारी खरीद के टेंडर में उन्हीं विदेशी कमपनियों को हिस्सा लेने का मौका मिलेगा जिन देशों की सरकारी खरीदारी में भारतिय कमपनियों को सप्लाई देने का मौका मिलता है यानि जो नियम जिस देश में भारतिय कमपनियों के लिए हैं वैसे ही नियम भारत में उस देश की कमपनियों के लिए लागू होंगे चीन में भारतिय कमपनियों पर सरकारी खरीद में सीधे शामिल होने की अनुमती नहीं है इसलिए जाहिर सी बात है कि चीनी कम्पनियों को भी अब भारत में इस तरह के सौधे में शामिल होने की अनुमती नहीं होगी यह नियम सभी सरकारी विभाग और मंत्रालियों के लिए लागू माना जाएगा DPIIT की तरफ से बताया गया है कि भारतिय कम्पनियों को सरकारी खरीद में हिस्सा लेने से रोकने वाले देश की कम्पनियां सिर्फ उन्ही आइटम की सरकारी खरीद में हिस्सा ले सकेंगी जिनकी सूची सरकार प्रकाशित करेगी यानि साफ है कि सरकार अपचीनी कमपनियों पर पूरी तरह से लगाम लगाने की तयारी में है डिबी लाइव की रिपोर्ट